हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ओचर प्लेनेट आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक हॉलिवुड ड्रामा मोवी को जिसका नाम है टुइस बॉर्न कहानी के स्टार्ट होते ही, हमें एक ओल्ड लेडी को देखते हैं जिसका नाम गेमा होता है, उसे एक phones call आता है फोन करने वाले बंदे का नाम गोचको होता है वो उसे photo exhibition देखने के लिए invite करता है इसके बाद हम गेमा के husband को देखते हैं जिसका नाम गैलियानय होता है, वो उसे गोचको के phone call के बारे में बताती है गोचको ने उसे फोटो एक्जिविशन देखने के लिए इनवाइट किया है ये सुनकर गैलियानो थोड़ा सा सरप्राइज हो जाता है वो कहता है गोचको अभी तक जिन्दा है इसके बाद हमें यहाँ पर पता चलता है उनका एक बेटा भी है जिसका नाम पेट्रो होता है पेट्रो का अपनी मॉम के साथ रिलेशन जादा अच्छा नहीं होता लेकिन गेमा उसे अपने साथ ले जाना चाहती थी इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं गेमा पेट्रो को लेकर उस सिटी में पहुँच जाती है जहाँ पर गोच को उनका इंतजार कर रहा था फिर वो एक कैफे में जाकर लंच करते हैं पेट्रो ऐसक्रीम खाने के लिए बाहर चला जाता है तब गोच को कहता है पेट्रो एक डिसेंड बोई है तब गेमा कहती है वो अपने फादर पर गया है ये सुनकर गोच को थोड़ा इसमाइल करता है इसके बाद कहानी फ्लेश बैक में जाती है जहाँ पर हमें एक यंग गेमा को देखते हैं और यहाँ पर यंग गोच को उसके साथ होता है जब गेमा पहली वार इस सिटी में आई थी तब गोच को उसका गाइड था वो बहाँ पर रिसर्च के लिए आई थी उसे गाइड करने के लिए वो गोच को अच्छा पैसा देने की बात करती है ये बात सुनकर गोच को थोड़ा गुस्ता हो जाता है और वो उसे होर कहकर बुलाता है गेमा ये सुनकर नाराज हो जाती है और गाड़ी से उतर कर पैदल चलने लगती है वो गेमा से गाड़ी में बैटने की रिक्वेस्ट करता है तब ही स्नोफॉल होने लगता है और वो गेमा से कहता है तुम यहाँ पर गुड लग लेकर आई हो क्योंकि यह इस सीजन का पहला स्नोफॉल था इसके बाद वो डिनर कर रहे होते हैं गोजको को गेमा से पहली ही नजर में प्यार हो जाता है इसके बाद वो अपने दोस्तों से उसे इंटरड्यूस कर बाता है यहाँ पर वो पहली वार अमेरिकन लड़के डियागो से मिलती है यह दोनों एक दूसरे को पहली वार देखते हैं और पहली वार में ही इन दोनों की नजरों में एक स्पार्क नजर आता है फिर ये दोनों एक दूसरे के साथ काफी ज़्यादा टाइम स्पेंट करते है गोज को इन दोनों को नोटिस कर लेता है डियागो गेमा से पूचता है क्या तुम्हारा कोई बॉइफरेंड है गेमा कहती है कुछ साल पहले मैं एक रिलेशनशिप में थी अब नहीं हूँ लेक गोज को अपनी बहन से मिलवाने के लिए उससे लेकर आता है उसकी बहन ने अभी अभी एक बेटी को जन दिया था गेमा उसे अपनी गोद में उठाती है डियागो से पूचता है क्या तुम्हें बच्चे पसंद है क्योंकि डियागो को बच्चे पसंद थे इसके बाद ग गोज को डियागो और गेमा को अपने घर लेकर आता है इसके बाद ये लोग सो जाते हैं आदी रात को डियागो गेमा के रूम में आता है और वो से प्रपोस करता है इसके बाद वो उसकी जम कर खुदाई करता है इन लोगों की आबाद सुनकर गोज को इसमाइल करता है खु दूबात router is, gonna शादी के कुछ दिनों बाद दोनों का spill wife आती है, इसके बाद हम देखते हैं डियागो गेमा से मिलने के लिए रोमा जाता है गेमा की डेड डियागो को डेखकर बहुता है तुम यहां नहीं रह सकते मेरा अभी अभी डिबॉस हुआ है डिबॉस की बाद सुनकर डियागो बहुत खोश हो जाता है और वो गेमा से कहता है मैंने अपने रहने का इंतिजाम कर लिया है इसके बाद वो गेमा को अपने बच्पन की एक चेयर गिफ्ट करता है इसके बाद डियागो गेमा को एक बोर्ट पर डिनर करन लेते हो डियागो गेमा से कहता है मैं बादा करता हूँ तुमारा हर दिन मेरे साथ एक पार्टी की तरह होगा इसके बाद वो दोनों यहाँ पर गपागप करते हैं फिर गेमा डियागो को बताती है जब हम दोनों पहली बार इंटिमेट हुए थे तब वो प्रेगनेंट हो ग लेकिन तुम दोनों उस टाइम एक दूसरे के प्यार में थे इसके बाद वो लोग एक्जिवेशन देखने के लिए जाते हैं जहां पर पियाट्रो एक फोटो देखता है जिसमें किसी की नैक पर जलने का निशान था और उस निशान पर एक टैटू बना हुआ था पियाट कहती है नहीं ये फोटो तुमारे डैट की नहीं है पियाट्रो को ये बात सुनकर अजीब लगता है कि उसने डियागो को उसका डैट क्यों कहा इसके बाद फ्लेश वैक में गेमा डियागो को अपने अल्टर साउंट की पिक दिखाती है डियागो वो पिक देखकर उस बच सेट होती है डियागो से समझाता है कि इसका मतलब है ये हमारा पियेट्रो नहीं है जब पियेट्रो को आना होगा तब आकर रहेगा इसके बाद वो इन एगर में शिफ्ट हो जाते हैं पिर अगले सीन में डॉक्टर से हमें पता चलता है गेमा कभी भी मदर नहीं बन सकती उसके एक्स काफी बीक हैं जिसकी वज़े से उसका हरवार मिसकेरिज हो जाता है डॉक्टर कहता है तुम बिना किसी बच्चे के भी अपनी लाइफ जी सकती हो इसके बाद हम देखते हैं वो दोनों काफी दूर एक बच्चा अडॉप्ट करने के लिए जाते हैं थेरेपिस को बच्चे बहुत पसंते इसके बाद डियागो का इंटर्वुई ले जाता है जहां पर वो अपने पास से जोड़ा हुआ कुछ बताता है वो वहां पर बताता है उसे ड्रग्स की लट थी और वो कुछ क्राइम भी कर चुका है लेकिन गेमा के आने के बाद वो बिलकुल बदल गया है क्योंकि वो उसे बहुत प्यार करता है ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं फिर हमें पता चलता है डियागो के क्रिमिनल रिकॉर्ड की बज़े से वो बच्चा अडॉप्ट नहीं कर सकते ये सब बताते हुए उस थेरेपिस्ट को भी बुरा लगता है क्योंक बच्चे की मा बनने के लिए काबिल होगी डियागो गेमा की बात सुनकर कहता है तुम ये क्या बाकवास कर रही हो हमें बिना बच्चे के रहना सीखना होगा मैं सिर्फ तुम से प्यार करता हूँ इसके बाद हम देखते हैं ये दोनों गोचको से मिलने के लिए जाते हैं और बहाँ पर उसके फ्रेंड के साथ काफी इंजॉय करते हैं। इसके बाद गोचको उन्हें एक मुस्लिम फैमली के यहां इस्टे कराता है। गोचको गेमा से पूचता है, तुम लोग बच्चे का प्लान कप कर रहे हो। गेमा गोचको को बताती है, मैं कभी मदर नहीं बन सकती। इसके बाद प्रिजेंट टाइम में गेमा प्येटरो से पूचती है, क्या उसे गोचको की बेटी पसंद है। वो मना करके कहता है, उसे इटैलियन लड़कियां पसंद हैं। कहानी फिर से फ्लेश बैक में जाती है, जहां पर हम कुछ लोगों को डांस करता हुआ देखते हैं। यहां पर हम फर्स टाइम असका से मिलते हैं। असका को म्यूजिक में इंट्रेस्ट होता है, वो बस में गेमा से मिलती है और उसे अपने पैशन के बारे में बताती है। दियागो को एक रूम में अकिला छोड़ देती है, और अब उसे यह सब नैश्रल तरीके से करवाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। पैट्रो गेमा पर बहुत चिल्डा रहा होता है, उसे यह पिलेस बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, वो गेमा से पूछता है, वो उसके डैट के साथ आफिसर्स कलब में क्यों नहीं जाती है। और नहीं उस सुसाइटी में रहना पसंद करती है, वो सिर्फ यहाँ पर डियागो के लिए आई है, ना कि अपने बेटे के लिए, वो डियागो के लिए बहुत ही गाली देता है। यह सब सुनकर गेमा कहती है, तुम डियागो के एक बार अपना डैट कहकर क्यों नहीं बुला सकते। बोर की बज़े से पूरे शहर में कर्फ्यू लगा हुआ था, फिर एक दिन गेमा देखती है, डियागो चुपके से किसी के लिए खाना लेकर जा रहा है, वो से फॉलो करती है, इसके बाद वो देखती है, असका प्रेगनेंट है, और डियागो उसके लिए खाना लेकर आय बोर की बज़े से बहां के लोगों की हालत काफी खराब हो चुकी थी, डियागो असका के प्रेगनेंट होनी की बज़े से उसकी बहुत क्यार करने लगा था, वो उसके लिए खाना लेकर जाता है, गेमा को ये सब देखकर बहुत बुरा लगता है, और वो उसे कहती है तु असका एक बेटे को जन्म देती है तब गेमा उसे पैसे देकर वो बच्चा ले लेती है, उस बच्चे को लेकर वो रूम जाने की तैयारी करती है, लेकिन डियागो के पास पासपोर्ट ना होनी की ज़़े से वो उसके साथ नहीं जा पाता और गेमा को अकेले ही जाना पड वहाँ पहुचने के बाद उसे एक आफिसर मिलता है जो गेमा को बच्चे के साथ अकेला देखकर उसे लिफ्ट देता है यह आफिसर बही होता है जो प्रिजन टाइम में गेमा का हजबेंड होता है वो आफिसर उस बच्चे की काफी केर करता है और गेमा भी उसे अपना गए थे, बहाँ पर गेमा गोचको से पूचती है, क्या तुम शाधी सुदा हो, गोचको कहता है हाँ और मेरी एक बेटी भी है, इसके बाद गोचको उन्हें अपनी फैमली से मिलबाने के लिए लेकर आता है, गेमा गोचको की बेटी से मिलती है, और घर के अंदर आकर वो अ एक बार देखना चाहती थी जब असका प्येट्रो को बिंडो से देख रही होती है तब गेमा को असका की नैक पर वही निशान दिखाई देता है जो उसने फोटो में देखा था गेमा कहती है उसे लगा था असका मर चुकी है लेकिन तुम तो अभी भी जिंदा हो और डियागो जब नीचे जाता है तब वहाँ पर उसे कुछ स्नाइपर दिखते हैं जो वहाँ पर मौझूद लोगों को गोली मार रहे थे जिनने देखकर डियागो छुप जाता है फिर वो स्नाइपर उपर आते हैं जहां पर उन्हें असका एक रूम में नेकिड मिलती है फि असका दर्द की बज़े से काफी जादा चिलाती है इसके बाद वो स्नाइपर असका को अपने साथ लेकर चले जाते हैं बहाँ पर उसकी जैसी काफी सारी लड़कियां गिटनैप होती हैं कुछ टाइम के बाद डियागो स्नाइपर की फोटो क्लिक करने के लिए आता है क्य गया है उनी स्नाइपर की बज़े से वो प्रेगनेंट हुई थी एक्चुल में जिसे गेमा डियागो का बेटा समझ रही थी वो डियागो का नहीं था डियागो के इंटिमेट होने से पहले ही उनी स्नाइपर्स ने असका का काफी बार रेप किया था असका को ये भी नहीं पता था वो उन स्नाइपर्स में से किसका बच्चा है वो इस बच्चे को दुनिया में नहीं लाना चाहती थी लेकिन डियागो ने उसे बच्चा पैदा करने के लिए मना लिया था क्योंकि वो ये बच्चा गेमा को देना चाहता था जो मा ना बनने की वज़े से सदमे में थ गेमा को पता भी नहीं चलता, ये बच्चा डियागो का नहीं है इसलिए असका को उस बच्चे के लिए कोई भी फिलिंग्स नहीं थी और आसानी से उसने ये बच्चा गेमा को दे दिया इसके बाद डियागो ने असका की नैक पर उस जले हुए निशान पर एक टैटू बना दिया जिससे वो जले हुए निशान को कबर कर सके और फिर उसकी एक फोटो ले ली बाद में डियागो अपने कैमरे को उसी बिल्डिंग से नीचे फेक देता है इसके अगले सीन में हम उसे एक चटान पर खड़ा होकर ड्रक्स लेते हुए देखते हैं फिर वो समुद्र में गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है कानी फिर से प्रिजन टाइम में आती है और गेमा असका को गले लगा कर बहुत रोती है और से रियलाइज होता है असका किस दर्थ से गुजरी है इसके बाद असका नीचे आती है और प्रिएट्रो को बहुत गौर से देखती है फिर ये सब लोग मिलकर डिनर करते हैं जाते टाइम असका प्रिएट्रो से उसका ड्रेम पूछती है अब प्रिएट्रो की उन सब लोगों के साथ अच्छी बॉंडिंग हो चुकी थी इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में